इस वीडियो में हम आपको exercise करने से पहले की जरूरी बातों के बारे में बताने वाले हैं, जो सभी को जानना जरूरी है, जिससे आप अधिक लाभ ले सके। Exercise हमेशा उतनी ही मात्रा में किया जाना चाहिए कि शरीर में थोड़ी थकावट तो मालूम हो, लेकिन आप थक कर चूर न हो जाए। Exercise के बाद पर्याप्त विश्राम करना भी आवश्यक है। Exercise हमेशा शुद्ध वायु में खाली पेट और शौच के बाद प्रातःकाल ही करना चाहिए। प्रातःकाल संभव न होने पर सायंकाल दोपहर के भोजन के कम से कम चार घंटे बाद exercise किया जा सकता है। Exercise के समय शरीर पर मौसम के अनुसार कम से कम वस्त्र होने चाहिए। वस्त्र ढीले होने चाहिए ताकि शारीरिक क्रियाओं में बाधा न डाले। पानी का सेवन exercise के तुरंत बाद किया जा सकता है, लेकिन उसके आधा घंटे बाद ही कुछ खाना चाहिए। व्यायाम के पंद्रह मिनट बाद गुनगुना दूध पीना स्वास्थ्यवर्धक है। Exercise हमेशा प्रसन्न मन से और पर्याप्त समय होने पर ही करना चाहिए। दुख में, क्रोध में, चिंता में या जल्दबाजी में exercise करने से लाभ के स्थान पर हानि ही होती है। इसीलिए ऐसे अवसरों पर exercise न करना ही उचित है। सबसे अच्छा तो यह है कि आप किसी पार्क में जाकर exercise करें। यदि यह संभव न हो तो घर की छत पर या बरामदे या बालकनी में जहां शुद्ध वायु का आवागमन होता हो, वहां exercise करना चाहिए। यदि यह भी संभव न हो या मौसम की प्रतिकूलता के कारण बाहर न निकल सकते हो तो किसी बड़े कमरे में exercise किया जा सकता है। तेज चलते पंखे के सामने या नीचे exercise नहीं करना चाहिए। इससे अच्छा है कि पंखा धीमा कर दे और पसीना निकलने दे। Exercise कभी भी झटके से नहीं करना चाहिए। जहां झटका देना आवश्यक है वहां भी कम लय के साथ झटके देने चाहिए। कभी भी शरीर में आवश्यकता से अधिक जोर नहीं डालना चाहिए, इससे लाभ के स्थान पर हानि भी हो सकती है। Exercise नियमित करना आवश्यक है। कभी करने और कभी न करने से exercise का पूरा लाभ नहीं मिलता और हानि होने का भी डर रहता है। यदि अपवाद स्वरूप कभी न कर पाए तो कोई बात नहीं, लेकिन सप्ताह में कम से कम पाँच दिन exercise अवश्य कर लेने चाहिए। तो दोस्तों, इस तरह के और fitness से संबंधित वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।